असलाम लेकॉम वेलकम टू लाइवली कुकिंग आज हम बनाएंगे रस्मलाई मिल्क पौडर से कुछ टिप्स हैं जो कि आज मैं आपको दूंगी तो आप इसको एज़ इस फॉलो करें पूरी वीडियो आप देख लें और आप इसको एज़ इस फॉलो करें तो आपकी रस्म 10 लिटर में यहां पे फुल फेट मिल्क ले रही हूं और इसे उबाल आने तक हम पकाएंगे बीच में से इसे स्टेर करते जाएंगे जैसे इसमें अबाल आना शुरू हो जाए तो अब हम इसमें चीनी एड़ करेंगे चीनी में यहां पे वन भाई थर्ट कप इसमें ज्यादा कर सकती हैं इलाइची पाउडर हम इसमें डालेंगे 1 by 4 टी स्पून सिंबल आप इलाइची पीस कर इसमें शामिल कर सकती हैं अब हम इसे पकाएंगे लो हीट पर 10 मिनिट के लिए और अब हम अपने बॉल्स बनाएंगे मिल्क पॉडर के जो बॉल्स होते हैं वो हम इसे लिए में फुल फेट मिल्क चाहिए वन कप भर के इस तरह लेवल हम ले लेंगे वन टी स्पून लेवल हम बेकिंग पाउडर लेंगे मेक शोर कि यह आपकी जो मेजरमेंट्स है वो एक्यूरेट हो वन टी स्पून हम इसमें मैदा एड़ करेंगे आल पर पर पस फ्ला याद रखें कि मेजरमेंट्स के लिए आप इसको लेवल करें यानि कि जो चमच में आप लें तो उसको आप छुरी की मदद से लेवल करके इसमें एड़ कर लें इस तरह अब हम इसमें वन टेबल स्पून ओयल एड़ करेंगे याद रखें कि घी आपने एड़ नहीं करना आउल ही एड़ करना है एक अंडा लेंगे जो कि रून टेम्परेशर पे होना चाहिए और इसे हम अच्छे से फेंट कर साइट पर रखेंगे ओल को हम मिक्सर में अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें आइसता इसते करके अंडा शामल करके इसे गुनते थोड़ा थोड़ा करके आप इसमें अंडा एड़ करें इस तरह करके आप इसे गुनते जाएं आटा हमारा इस तरह होना चाहिए जैसा कि हम नॉर्मल आटा गुनते हैं तो इससे थोड़ा सा सख्त होना चाहिए लेकिन स्मूथ होना चाहिए मेरा यहां पर पूरा अंडा इस के बॉल्स बनाएंगे डो को आपने बना के रखना नहीं है बिल्कल भी जैसे यापका डो त्यार हो जाए हाथ पर बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा हो ताप इस तरह करके इसके च्टे छोटे छोटे बॉल्स बनाअ लीं या फिर में बना क्रेक्स website स्बर्क नहीं होना चाहिए और बॉल्स को भी आपने इसरा करके दबा लेके बिख़ेंगे मेरे कहाल चाहिए को भी रूम डोल्स बनाएंगे तो या एक एक करके एसमें डालतें जाएंगे जो मिक्सर है उसे साइट पे रखतें और उसी से एक एक बॉल बनाकर इमीजिटली आप इसमें डालते जाएं, बिलकुल भी अपने साइट पे नहीं रखना, वरना बॉल्स आपके सखत हो जाएंगे, उसमें क्रैक्स पर जाएंगे, इस तरह करके हम इसमें एक एक बॉल डाल जाएंगे, एक उबाल आ चुका है, अब हम इसे इस तरह करके किसी कपड़े की मदद से देश्कियों को पकड़ेंगे, हलका हलका सा ऐसे इसको घुमाएंगे, चमच आपने इसमें बिलकुल भी नहीं चलाना, पहले के 10 मिनट हम इसमें चमच बिलकुल भी नहीं चलाएंग अब हम इसे ढखकर 10 मिनट के लिए पकाएंगे, 10 मिनट के लिए आपने इसे पका लेना है, लो आँच पर बिलकुल लो आँच पर आपने इसे 10 मिनट के लिए पका लेना है, और इसके बाद आप इसे चेक कर सकती हैं, अगर एक छोटा सा बॉल आप उठा के देख लें, अ यहां पे जो में बनाए हैं मीडियम साइस के हैं तक्रीबं 15 मिनट लगे हैं मुझे इसको कुक करने में तो अगर आपके बॉल्ड में क्रेक्स नहीं है तो आप इसे अच्छे से पका सकती हैं दस से पंदरा मिनट में ही आपकी जजीज सी रस्मलाई तियार होगी 10-15 मिनिट बाद हम फ्लेम आफ कर दींगे और जो इसके बॉल्स है वो हम निकाल कर सर्विंग डिश में रख देजाएंगे इस तरह करके इतियाद से अब सारे बॉल्स निकाल लें और इसको डिश में रख लें जो के आपका सर्विंग डिश है तो आप इसमें रख लें सारे के सारे बाल्स हम निकाल कर सर्विंग डिश में रख लेंगे और जो दूद है तो इसमें हम केवरा वाटर या फिर केवरा एसंस एड़ करेंगे मैं यहाँ पे इसमें केवरा वाटर एड़ करी हूँ तकरीबन यह आप देख सकती है वन टी स्पून के करी मैंने इसमें केमरा वाटर एट किया अगर एसन्स आप यूज़ करें हैं तो आप 3 तो 4 ड्रॉप्स इसमें यूज़ कर सकती है और इसके बाद जो हमने रसमलाई डिश आउट की थी तो इसके उपर जो सारा दूद था वो हम इसके उपर डाल लेंगे इस तरह करके सारे के सारा दूद हम इसके उपर डाल लेंगे और इसके बाद हम इसके उपर कुछ नट्स प्रिंकल करेंगे जैसे के बादाम पिस्ते वगएरा इस तरह करके बादाम और पिस्तो की स्लाइस हम इसके उपर डालेंगे इसे पहले हम room temperature पे ठंडा करेंगे room temperature पे ठंडा कर लेने के बाद हम इसे cover करके याद रखें कि इसको सक्त होने से बचाने के लिए इसके उपर हम इससार करके कोई plastic cover, plastic sheet या कोई भी plastic आप इसके उपर चड़ा दें और इसको कम से कम आप overnight के लिए आप इसे फ्रिज में रखने के बाद सर्फ कर सकती है बहुत ही जबरदस्ट और बहुत ही soft हमारी रस्मलाई त्यार होगी जो के बिलकुल अंदर तक पकी वी होगी और इसका जो juice यानि के जो milk होगा वो इसने अंदर तक इसने जज़व कर लिया होगा बहुत ही जबरदस किसम की रस्मलाई बनती है आप इसे जरूर बनाएए जरूर ट्राइ कीचे और अगर आपको कोई भी क्वेस्टन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकती है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मैंने चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा थेंक यू फॉर वाचिंग अल्ला हाफिज